हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में जानेंगे किशोरावस्था, एडोलेसेंस। किशोरावस्था का मतलब होता है किशोर, कुमार और कुमारी। जब भी हम किशोर बोलेंगे तो आप समझ लीजिएगा कि लड़का और लड़की दोनों की बात हो रही है, ठीक है। तो यह वह अवस्था है जो एक व्यक्ति के जीवन में बचपन और युवा अवस्था के बीच का समय होता है। जन्म से लेकर के ग्यारह वर्ष तक का जो समय होता है वो होता है बचपन का समय, और उन्नीस के बाद यानी बीस के बाद जो होता है समय ना, वो होता है युवा अवस्था। तो बचपन और युवा अवस्था के बीच का जो समय है यही होता है किशोरावस्था, ठीक है। यह आमतौर पर ग्यारह से उन्नीस वर्ष की आयु किशोरावस्था कहलाती है। अगर कोई लड़का, अगर कोई लड़की ग्यारह वर्ष की है तो आप उसको बोलेंगे किशोर, ठीक है। बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह ये वर्ष की है तो आप उसको क्या बोलेंगे, किशोर बोलेंगे। उन्नीस वर्ष की है तो उसको भी बोलेंगे किशोर, ठीक है। अगर उन्नीस वर्ष से ज़्यादा होगी तो आप उसको बोलिएगा युवा। उन्नीस के आगे यानी बीस, इक्कीस, बाईस जैसे ही हुआ तो आप उसको बोलेंगे युवा बोलेंगे, एडल्ट बोलेंगे, जवान बोलेंगे, ठीक है। लड़कियों में किशोरावस्था ग्यारह वर्ष से ही शुरू हो जाती है। लड़कों में किशोरावस्था तेरह से पंद्रह वर्ष में शुरू होती है। युवावस्था जो है बीस से पैंतीस वर्ष तक होती है। किशोरावस्था के दौरान शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक और सामाजिक विकास होता है। शारीरिक विकास, फिजिकल डेवलपमेंट। किशोरावस्था में बच्चों के शरीर में तेज़ी से बदलाव आता है। अगर कोई नाटा है तो लंबा हो जाता है, अगर कोई पतला है तो मोटा हो जाता है, अगर कोई छोटा है तो वो बड़ा हो जाता है, ठीक है। लड़का और लड़कियों दोनों में हार्मोनल परिवर्तन होते हैं जो यौनारंभ के कारण बनते हैं। लड़का जब बड़ा होता है धीरे धीरे तो उनके मूछ आने लगते हैं, दाढ़ी आने लगते हैं और पिंपल्स आने लगते हैं, और लड़कियों में भी पिंपल्स आने लगते हैं और उनका स्तन का विकास होता है। लड़कों में आमतौर पर मांसपेशियों का विकास होता है। लड़का जो होते हैं मोटा हो जाते हैं, बॉडी बिल्डर हो जाते हैं और उनका जो आवाज़ होता है भारी हो जाता है। तो आवाज़ का भारी होना, चेहरे पर पिंपल्स आना, चेहरे पर बाल उगना शुरू हो जाता है। लड़कियों में भी मांसपेशियों का विकास होता है। कोई लड़की पतला है तो वो भी मोटा हो जाती है और उनका जो आवाज़ होता है वो पतला हो जाता है। तो आवाज़ का पतला होना, चेहरे पर पिंपल्स आना, स्तन का विकास होना, मासिक धर्म की शुरुआत होना, ठीक है। लड़कियों और लड़कों दोनों में ऊंचाई और वजन का बढ़ना। लड़का के तुलना में लड़कियों का वजन और लंबाई जो है बहुत तेज़ी से बढ़ती है। मानसिक विकास, मेंटल डेवलपमेंट। इस दौरान मस्तिष्क का विकास तेज़ी से होता है। किशोरावस्था में जैसे ही आते हैं तो उनका जो दिमाग होता है वो विकास करने लगता है, ग्रोथ करने लगता है, जिससे याद करने की, सोचने की क्षमता बढ़ जाती है। किशोर अधिक जटिल विचार प्रक्रियाओं को समझने लगते हैं और तर्क शक्ति का विकास होता है।
भावनात्मक विकास, इमोशनल डेवलपमेंट। किशोरावस्था में भावनाएं अधिक तीव्र हो जाती है, यानी महसूस करने की जो क्षमता है वो तेज हो जाती है। ये आत्म परिभाषा और आत्मसम्मान के मुद्दों से जूझते हैं। इस समय अवधि में पहचान और आत्म अवधारणा का विकास होता है। इस अवस्था में किसी से लगाव, प्रेम, दोस्ती होने लगती है। सामाजिक विकास, सोशल डेवलपमेंट। किशोर को सामाजिक दायरे का विस्तार होता है। इस अवस्था में अपने परिवार से अधिक दोस्तों और साथियों पर निर्भर होते हैं। किशोरावस्था में अक्सर मानसिक स्वास्थ्य संबंधित समस्या जैसे में अवसाद और चिंता बढ़ जाती है। इस समय उचित मार्गदर्शन और समर्थन की आवश्यकता होती है ताकि किशोर स्वस्थ और सुरक्षित तरीके से इन अवधि को पार कर सके। तो मुझे आशा है कि जो कुछ भी बताया हूँ आसानी से समझ आ गई होगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नए दिन नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।